हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूं एमजे। आज आप अपने अस्त्र और शस्त्र दोनों तैयार कर दीजिए, क्योंकि आज हम Pruning करने वाले हैं हमारे रोजेज़ की। तो फाइनली फ्रेंड्स, मैं 15 नवंबर को Pruning करने वाला था, लेकिन दो दिन पहले ही मैं Pruning कर रहा हूँ, यानी कि आज 13 नवंबर है। उसका रीज़न ये है, सिंपल है कि आज संडे है। तो जो रेगुलर दिन होते हैं तब हम Pruning नहीं कर सकते, कामकाज की वजह से टाइम नहीं मिलता, तो इसीलिए आज संडे के दिन मैं Pruning करने वाला हूँ। तो सबसे पहले बिना स्किप किए हुए ये वीडियो देखिए, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगी। तो Pruning करने से पहले कौन-कौन सी चीज़ों का ध्यान देना है, पहले मतलब एक दो दिन पहले आपको कौन-कौन सी चीज़ों का ध्यान देना है वो मैं आपको बता दूंगा, ताकि आपके प्लांट Pruning करने के बाद Dieback नहीं हो। बहुत सारे लोगों की यही कंप्लेंट रहती है कि सर हम Pruning करते हैं उसके बाद हमारे प्लांट Dieback हो गए। तो रीज़न क्या है, मिस्टेक्स आप क्या कर रहे हो, वो सारी चीज़ें मैं आज आपको वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले फ्रेंड्स, मैं अपने प्लांट को डोरमेंट ले गया था, तो इसीलिए मैंने अपने प्लांट के ऊपर से जितने भी पत्ते हैं वो सारे निकाल दिए हैं। डोरमेंट जब हम प्लांट को ले जाते हैं उसके बाद प्लांट अपने आप ही बहुत सारे पत्ते गिरा देता है, लेकिन कुछ लीव्स अगर प्लांट के ऊपर रह जाते हैं वो हमें हाथ से हटाने पड़ते हैं दो दिन पहले जब भी आप अपने प्लांट की Pruning कर रहे हो। तो ये चीज़ नोट कर दीजिए, दो दिन पहले आपको अपने प्लांट के ऊपर से सारे पत्ते हटाने हैं। लेकिन अगर आप डोरमेंट नहीं ले गए हैं तो बाद में ऐसी चीज़ नहीं करनी है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं। तो सबसे पहले Pruning करने से एक दिन पहले आपको अपने प्लांट के अंदर पानी नहीं देना है। ये जो चीज़ है, प्लांट के अंदर पानी नहीं देना है, वो वो प्लांट के अंदर पानी नहीं देना है जिसके पत्ते आपने सारे हटा दिए हैं। तो मैंने सैटरडे के दिन पानी नहीं दिया था इनको, आज संडे है, आज सुबह भी मैंने पानी नहीं दिया। अब उसका एक रीज़न मैं आपको बताऊंगा कि पानी क्यों नहीं देना है। देखिए, अगर आप पानी दे देते हो तो बाद में आपके प्लांट के ऊपर पत्ते ही नहीं है जो पानी का यूटिलाइज़ कर पाएंगे। तो प्लांट क्या करेगा, प्लांट के रूट सिस्टम सारा मॉइस्चर अपने अंदर एब्जॉर्ब करेगा। प्लांट के जो नोड एरियाज़ है वो भी अपने अंदर बहुत सारा मॉइस्चर एब्जॉर्ब करके स्टोर कर लेगा, जिसकी वजह से फंगस होने के चांसेस सबसे ज़्यादा होंगे। यानी कि ये पहला रीज़न होगा जिसकी वजह से आपका जो प्लांट है वो Dieback हो जाएगा। तो इसीलिए ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिए कि अगर आप अपने प्लांट के ऊपर Pruning करने वाले होते हो और आपके प्लांट के ऊपर से आपने सारे पत्ते हटा दिए हैं तो बाद में एक दिन पहले आप पानी देना बंद कर लीजिए। प्लांट को शेड में बिल्कुल भी मत रखिए, प्लांट को ओपन में रखिए, ताकि जो भी मॉइस्चर है सॉइल के अंदर से और स्टेम एरिया के अंदर से वो थोड़ा सा कम हो जाए। और उसके बाद अगर आप Pruning करोगे तो बाद में प्लांट के ऊपर Dieback की प्रॉब्लम नहीं आएगी। एग्जैक्टली Pruning कहाँ से करनी है वो मैं आपको बताऊंगा, कौन सी ब्रांच रखनी है कौन सी ब्रांच नहीं रखनी है। ये चीज़ आपको पता होगी कि प्लांट के ऊपर से पतली पतली ब्रांचेस हटा देनी है, ये तो सबको पता है, लेकिन कौन सी ब्रांच आपको मैक्सिमम फ्लावर्स दे सकेगी ये चीज़ आपको पता होना ज़रूरी है। तो चलिए वो मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसे कि देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये वन ऑफ द मेरा एच टी रोज़ है और ये सिंडर में लगा हुआ है। तो सिंडर में भी फ्रेंड्स हमें पानी एक दिन पहले बंद कर देना है, रूट सिस्टम के आसपास मॉइस्चर कम कर देना है ताकि प्लांट के ऊपर Dieback ना आ सके। तो अभी भी मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब जैसे कि फ्रेंड्स आप सभी को पता है जो पतली पतली ब्रांचेज़ है वो हमें हटा देनी है, क्योंकि वो पतली ब्रांचेस के ऊपर अगर आप Pruning करोगे तो उसके अंदर से और ज़्यादा पतली ब्रांच डेवलप होगी। तो ऐसी पतली ब्रांच को हमें हटा देना है। ये ये चीज़ आप सभी को पता होगी। तो ये चीज़ आप सभी को पता होगी। तो इस तरह से हमने पतली ब्रांच हटा देनी है। Dieback वाली जो भी ब्रांच है वो भी आपको हटा देनी है। अगर आपके प्लांट के ऊपर कहीं से Dieback हो रहा हो तो वो ब्रांच आप कट कर दीजिए। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा, जैसे कि एक चीज़ यहाँ पे है, ये जो देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये है एक मदर स्टेम। मदर स्टेम के ऊपर यहाँ पे एक स्टेम निकल रही है, दूसरी निकल रही है, तीसरी ब्रांच निकल रही है, तीन ब्रांचेस निकल रही है। अब करना ये है, आपको सिर्फ एक ही ब्रांच रखनी है। यहाँ पे एक, दो, तीन ब्रांच लगी हुई है। तीन ब्रांचेस में से आपको एक ही ब्रांच रखनी है। उसका रीज़न, अगर ये ब्रांच भी रखोगे, इसको भी रखोगे, इसको भी रखोगे, तो बाद में जो न्यूट्रिएंट है वो तीनों में डिवाइड हो जाएगा और प्लांट के नोड एरियाज़ उतने ज़्यादा भर के नहीं निकलेंगे। अगर आप चाहते हो आपके सारे नोड एरियाज़ भर के निकले तो बाद में आपको तीन में से कोई भी एक ब्रांच रखनी है। तो ये चीज़ नोट कर दीजिए। अब यहाँ पे कौन सी ब्रांच रखनी है, सबसे पहले तो फ्रेंड्स आपको देखना है कौन सी ब्रांच हेल्दी है। ये ब्रांच हेल्दी है, ये है, ये है। हेल्दी का मीन्स पेंसिल की थिकनेस वाली ब्रांच रहनी चाहिए, थोड़ी सी मोटी रहनी चाहिए। जो सबसे पतली ब्रांच है उसको पहले उड़ा दीजिए। और दूसरा चीज़ कि जो ब्रांच अंदर की तरफ जा रही है, जैसे कि देख रहे हो ये ब्रांच अंदर की तरफ जा रही है, यानी कि प्लांट अंदर की तरफ ग्रो होगा तो वो हमें नहीं चाहिए, प्लांट बाहर की तरफ आना चाहिए। तो वो भी आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है। तो ये जो ब्रांच है फ्रेंड्स, सबसे पहले तो ये ब्रांच हम देख लेंगे, ये देख लेंगे और ये देख लेंगे। सबसे हेल्दी ब्रांच मुझे ये लग रही है क्योंकि इसकी थिकनेस अच्छी है, पेंसिल की थिकनेस जितनी बड़ी थिकनेस है इसकी। तो मैं ये ब्रांच रहने दूंगा, ये ब्रांच को कट कर दूंगा, ये ब्रांच को भी फ्रेंड्स मैं कट कर दूंगा। अब जैसे कि देख रहे हैं ये जो मदर स्टेम है अपनी, ये सीधी आ रही है और यहाँ से वो कंटिन्यू होगी।
अब यहाँ से आपको डिसाइड करना है कौन सी ब्रांच रखनी है। देख, जैसे कि देख रहे हो यहाँ पे फिर से तीन ब्रांचेज आ रही है। तीन में से सबसे वीक ब्रांचेस कौन सी है, सबसे पतली ब्रांच कौन सी है, वो पतली ब्रांच को हमें कट कर देना है। और ये भी पतली ब्रांच है, उसको भी मैं कट कर दूंगा। तो ये पूरा एक ब्रांच हमारा एक स्ट्रक्चर तैयार हो गया, पूरी यहाँ से लेके यहाँ तक एक सीधी ब्रांच हमारी रेडी हो गई। अब यहाँ पे हमें फाइनल ऊपर से Pruning करनी है। ऊपर से Pruning कहाँ से करनी है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि फ्रेंड्स ये पूरा हमारा एक स्ट्रक्चर रेडी हो गया। अब यहाँ से हमारी जो ब्रांच है वो तैयार हो रही है। यहाँ से फ्रेंड्स हमें बस तीन नोड एरिया, तीन से चार नोड एरिया ही रहने देने हैं। जैसे कि यहाँ पे एक पहला नोड एरिया है, दूसरा भी तीस, ये दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा। मैं यहाँ से ये ब्रांच को कट कर दूंगा। अब जैसे कि देख रहे हो मैंने यहाँ से वो ब्रांच को कट कर दिया। उसका मतलब अब यहाँ से फ्रेंड्स मैंने सिर्फ तीन नोड एरियाज ही क्यों रखे हैं, क्योंकि ये जो तीन नोड एरिया है वहाँ से शूट्स हेल्दी निकलेंगे। जितना नीचे से अगर आप प्लांट को कट करोगे, यानी कि ब्रांच को कट करोगे, प्लांट की स्टेम ये है हमारी मदर स्टेम, ये है हमारी मदर स्टेम और ऊपर से एक ब्रांच निकल रही है। और ये जो ब्रांच है, ये ब्रांच के सिर्फ तीन नोड एरियाज ही रहने देने हैं। जितना नीचे से कट करोगे उतनी ही हेल्दी ब्रांच निकलेगी, मोटी ब्रांच निकलेगी। जितना ऊपर से करोगे उतनी ही पतली ब्रांच निकलेगी। तो जैसे कि देख रहे हो ये जो मैंने बताया ये चीज़ आपको फॉलो करनी है अपने एच टी वेराइटी के रोजेस पे। तो आइडिया आ चुका होगा। अगर आपको कंफ्यूजन है तो प्लीज़ आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो, मैं आपको गाइड करने की पूरी कोशिश करूंगा। अब ये हिसाब से मैं अपने सारे ये जो एच टी रोजेज़ है वो मैं प्रून कर लूँगा। तो फाइनली ये जितने भी मेरे एच टी रोजेज़ है उनकी Pruning हो चुकी है। जैसे कि देख रहे हो जो मेजर ब्रांचेज़ हैं, जो हेल्दी ब्रांचेज़ है उसको मैंने रखा हुआ है। और जैसे कि जो ब्रांच में वाई आ रहा था उसमें से जो अनहेल्दी ब्रांच थी, पतली ब्रांच थी, वो मैंने कट कर दी और जो हेल्दी ब्रांच थी उसको मैंने आगे जाने दिया। जैसे कि देख रहे हो अभी प्लांट प्लांट टोटली ओपन हो चुका है। एक एग्जांपल मैं यहाँ पे आपको दूसरा दिखा देता हूँ। ये जो देख रहे हैं, लास्ट ईयर फ्रेंड्स मैंने जब Pruning की थी तब मैंने प्लांट को यहाँ से कट किया था। उसके बाद यहाँ से प्लांट के ऊपर ब्रांच निकली। बाद में फिर से मैंने फरवरी के महीने के ऊपर Pruning की, यहाँ से कट किया, यहाँ से दूसरी दो तीन ब्रांच निकल रही थी, ये जो देख रहे हैं यहाँ से निकल रही थी, यहाँ से निकल रही थी। लेकिन ये वाली जो ब्रांच है वो हेल्दी हेल्दी शूट है, तो इसको फ्रेंड्स मैंने रहने दिया है।
इससे होगा ये कि प्लांट के यहाँ पे ये पूरी एरिया पत्तों से भर जाएगा। अगर यहाँ से दूसरी ब्रांच भी डेवलप होगी वो भी हेल्दी शूट डेवलप होगी। तो ये हिसाब से Pruning की है। तो ऑलमोस्ट मेरे जितने भी प्लांट है और ये जो प्लांट की एज है वो अराउंड डेढ़ से दो साल है, इससे ज़्यादा नहीं है, क्योंकि लास्ट ईयर जुलाई महीने में, जून जुलाई महीने में मैंने ये सारे प्लांट्स पुष्पांजलि नर्सरी से परचेज़ किए थे। बहुत ही छोटे प्लांट्स थे, ख़राब कंडीशन वाले प्लांट थे। बाद में एक साल मैंने ये प्लांट की अच्छी तरह केयर की और बाद में अभी जैसे कि देख रहे हो ये प्लांट कितने खूबसूरत अभी मैंने Pruning कर लिए हैं। तो मैं भी और दो तीन साल ये प्लांट के पीछे काम करूँगा, आपको इतने इससे भी ज़्यादा ब्रांचेस देखने को मिलेगी और प्लांट हमारा बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होगा। ये जो देख रहे हैं यहाँ पे हमारा दूसरा एक एच टी रोज़ है, ये अराउंड दो साल से ज़्यादा की एज का है, अराउंड ढाई साल का प्लांट है। इसके ऊपर ब्रांचेस देखिए एक दो तीन चार पाँच, जबकि हमारे जो डेढ़ साल वाले प्लांट है इसके ऊपर आपको तीन ब्रांचेस देखने को मिलेगी। कई कबार दो ब्रांच या तो तीन चार, दो से चार ब्रांचेस आपको, दो से चार, दो से चार मदर स्टेम आपको देखने को मिलेगी। लेकिन जैसे जैसे प्लांट आपका पुराना होता जाएगा इसके ऊपर मदर स्टेम भी ज़्यादा होती जाएगी, क्योंकि बेजल शूट ज़्यादा प्रोड्यूस करेगा प्लांट। जितनी अच्छी बेजल शूट प्रोड्यूस करेगा उतना ही प्लांट आपका ज़्यादा ज़्यादा ब्रांचेस भी प्रोड्यूस करेगा, ज़्यादा बुशी होगा। तो ये सारी चीज़ें होने में टाइम लगता है, वक्त लगता है। हर एक साल आपको अपने प्लांट की केयर करते रहना है, बढ़िया से केयर करिए, प्लांट को मरने नहीं देना है, कुछ भी ऐसी गलती नहीं करनी है जिसकी वजह से आपका प्लांट ख़राब हो जाए। तो जैसे कि देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये मेरा एक मिनिएचर वैरायटी का प्लांट है, बटन रोज़ का प्लांट है और इसके ऊपर आपको बहुत सारी ब्रांचेस देखने को मिलेगी। और जब आपके बटन रोज़ का प्लांट हो या तो समर स्नो का प्लांट हो, कोई भी मिनिएचर वैरायटी हो, कभी भी ये प्लांट के ऊपर ज़्यादा Pruning नहीं करनी चाहिए। आपको बस अपने प्लांट को ऊपर ऊपर से ट्रिम कर देना है, कुछ ऐसे जैसे कि देख रहे हो। तो ऊपर ऊपर से ही ट्रिम करना है, हमें ज़्यादा डीप Pruning नहीं करनी है। मेरी ये जो सीजर्स है उसकी स्प्रिंग टूट गई, जैसे कि यहाँ पे जो देख रहे हो। हमारी Pruning सीजर्स तो अच्छी है लेकिन स्प्रिंग टूट गई है, तो ऑनलाइन की चीज़ें उतनी बढ़िया आती नहीं है। तो जैसे कि देख रहे हो बस सिंपल ऊपर ऊपर से हल्की सी ट्रिमिंग कर दूंगा। ज़्यादा फ्रेंड्स हमें डीप Pruning नहीं करनी है। बीच बीच में जो भी ब्रांचेज़ अगर आपको दिखती है जो Dieback हो रही है और वीक ब्रांचेज़ है, ऐसी ब्रांचेज़ को कट कर दीजिए। बाकी ये प्लांट के ऊपर ज़्यादा कुछ भी मेहनत नहीं करनी है।
एक प्लांट को सही शेप दे दीजिए, जैसे कि एक राउंड शेप देना चाहते हो वैसे राउंड शेप दे दीजिए, बस उतना ही आपको इसको ट्रिम करना है। उससे ज़्यादा आपको ये प्लांट के पीछे कोई भी ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है। तो जैसे कि देख रहे हो फ्रेंड्स, मैंने बस हल्की हल्की सी ट्रिमिंग कर दी है। इतनी ही Pruning करूँगा। जो बीच बीच वाली जो ब्रांचेज़ है, अगर हमें लगता है कि वो ब्रांचेज़ अनवांटेड है, ड्राई ब्रांचेज़ है, सेंटर वाले सेंटर एरिया वाली ब्रांचेज़ है, उसको मैं कट कर दूंगा, ताकि सेंटर एरिया जो सेंटर पोर्शन रहता है वहाँ पे एयर सर्कुलेशन, एयर मूवमेंट बना रहे। तो जैसे कि देख रहे हो ये जो पूरा सेंटर एरिया है वहाँ पे ओपन है। तो ये चीज़ आपको करनी है बस, और कुछ ज़्यादा करना नहीं है। बस एक सही शेप देने की कोशिश करिए प्लांट को। जो भी ब्रांचेस जैसे कि अभी देख रहे थे सारी ब्रांचेस नीचे लटकी हुई थी, वो ब्रांचेस को मैंने हटा दिया क्योंकि मुझे स्ट्रेट ब्रांचेस चाहिए, नीचे लटकी हुई ब्रांचेस मुझे पसंद नहीं होती। तो बस आप अपनी चॉइस के हिसाब से अपने मिनिएचर या तो अपने कश्मीरी रोज़ को ट्रिम कर सकते हो। अब जैसे कि फ्रेंड्स Pruning हमारी कंप्लीट हो चुकी है, तो Pruning के बाद हमें अपनी मिट्टी के अंदर फंगीसाइड का एप्लीकेशन करना है। अब जैसे कि वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि मॉइस्चर प्लांट की सॉइल के अंदर इंटैक्ट रहेगा क्योंकि हमने लीव्स हटा दिए हैं। अब हमने Pruning भी कर ली है तो ब्रांचेस भी कम हो चुकी है, तो जो प्लांट को पानी की रिक्वायरमेंट होगी वो बहुत ही कम होगी। और ऑलरेडी अगर प्लांट की रूट सिस्टम और ब्रांचेस के अंदर जो मॉइस्चर इंटैक हो जाएगा वो Dieback क्रिएट कर सकता है। तो इसीलिए हमने फंगीसाइड अप्लाई करना है रूट सिस्टम के अंदर। तो उसके लिए फ्रेंड्स मैंने रेडोमिल गोल्ड लिया है, आप Saaf fungicide ले सकते हैं, बेमिस्टिन ले सकते हैं, रोको ले सकते हैं, कोई भी केमिकल फंगीसाइड अगर आपके पास अवेलेबल हो तो वो आप ले लीजिए। और ये जो फंगीसाइड है फ्रेंड्स, ये फंगीसाइड मैंने आधा ग्राम लिया है एक लीटर पानी में। ये जो है ये बीस लीटर पानी है, बीस लीटर पानी में मैंने दस ग्राम जितना ये फंगीसाइड मिक्स कर लिया है। और इसको फ्रेंड्स एक लीटर पानी, यानी कि ये एक लीटर पानी पर प्लांट के हिसाब से मैं अप्लाई करूँगा। अब आपके जो सिंडर वाले रोजेज़ हो या तो मिट्टी वाले रोजेज़ हो, सभी में फ्रेंड्स आपको ये फंगीसाइड अप्लाई कर देना है एक लीटर। अब फ्रेंड्स शाम के छः बजे हुए हैं, सबसे लास्ट जो प्रोसेस होगा वो है फंगीसाइड का स्प्रे करना। हमने Pruning के बाद सीधा फंगीसाइड डाला था रूट्स में, और अब फ्रेंड्स हम फंगीसाइड का स्प्रे करेंगे। अगर आपकी जो Pruning है वो दोपहर के टाइम हो रही है तो तब फंगीसाइड का स्प्रे नहीं करना है, आप शाम का वेट करिए, शाम के वक्त आप फंगीसाइड का स्प्रे करिए। आपको एक ग्राम फंगीसाइड लेना है जो हमने रूट्स में दिया था, रेडोमिल जो मैंने दिया था। अगर आप साफ और बेविस्टिन यूज़ करना चाहते हो तो वो आप कर सकते हो, और अगर आप रेडोमिल करना चाहते हो तो एक ग्राम लीजिए, एक लीटर पानी के अंदर मिक्स करके शाम के वक्त एक बार आप अपने प्लांट के ऊपर इसका स्प्रे कर लीजिए। ये पूरा दिन फ्रेंड्स कंप्लीट हो जाएगा आपका Pruning का। और Pruning के बाद कौन कौन सी चीज़ों का ध्यान देना है उसका एक रफ मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ। जैसे कि फ्रेंड्स अभी हमारे जो प्लांट है, हमने फंगीसाइड डाला, सब कुछ कंप्लीट कर दिया। अब दोपहर को फ्रेंड्स हमने ये प्लांट के रूट सिस्टम के अंदर फंगीसाइड का लिक्विड डाला था। अब ये जो लिक्विड है फ्रेंड्स, ये जो पानी है, मॉइस्चर है, वो जल्दी सूखेगा नहीं। तो एक चीज़ का ध्यान रखिए कि जब भी आप अपने प्लांट के अंदर यानी कि मिट्टी के अंदर या तो सिंडर के अंदर वाटरिंग करते हो तो ज़्यादा पानी मत दीजिए, क्योंकि अभी जो प्लांट के ऊपर जो लीव्स नहीं है, अपने ब्रांच को ट्रिम कर दिया है, तो प्लांट को पानी की रिक्वायरमेंट पहले से बहुत ही कम हो जाएगी। अब ये जो रिक्वायरमेंट है पानी की वो आपको धीरे धीरे करके बढ़ानी है। सपोज़ आज आपने एक लीटर पानी दिया, कल देखिए सुबह कैसी हो, कैसी सॉइल का स्ट्रक्चर कैसा है, ड्राई है, मॉइस्ट है, वेट है, तो वो हिसाब से पानी दीजिए। अगर ड्राई हो गया तो बाद में फिर से एक लीटर पानी दीजिए। अगर आपको लगता है कि मिट्टी अभी भी मॉइस्ट है तो बाद में बिल्कुल भी पानी मत दीजिए, पहले मिट्टी को थोड़ा सा ड्राई होने दीजिए। दोपहर के वक्त आइए फिर से, दोपहर के बाद देखिए अगर मिट्टी के अंदर अभी भी मॉइस्चर है तो पानी मत दीजिए। अगर दोपहर के वक्त मिट्टी ड्राई हो चुकी है तो बाद में आप फिर से एक लीटर जितना पानी डालिए। वाटरिंग में आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना है। अब ये जो वाटरिंग शेड्यूल है, अब अभी प्लांट धीरे धीरे करके लेगा। अब जैसे जैसे दिन जाएंगे वैसे वैसे प्लांट के ऊपर से न्यू शूट्स आना स्टार्ट हो जाएंगे। न्यू शूट्स आने जैसे जैसे आना स्टार्ट हो जाएंगे, प्लांट के अंदर वाटर रिक्वायरमेंट भी बढ़ जाएगी। जो पानी, जो मिट्टी आपकी दोपहर तक ड्राई हो रही है वो मिट्टी धीरे धीरे करके सुबह तक ड्राई होना स्टार्ट हो जाएगी। तो बाद में आपको पानी थोड़ा थोड़ा ज़्यादा देना स्टार्ट कर देना है। एक लीटर की जगह पे डेढ़ लीटर दीजिए। ये हिसाब से पानी आप देना स्टार्ट कर दीजिए। तो वाटरिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और किस हिसाब से वाटरिंग करना है वो आपको ही डिसाइड करना होगा। अगर बहुत ही ज़्यादा लो वाटरिंग की तो बाद में आपके प्लांट ब्लाइंड शूट्स मार सकते हैं। तो ये चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखिए कि मॉइस्चर भी मेंटेन रहना चाहिए, लेकिन सॉइल ओवर मॉइस्ट भी नहीं रहनी चाहिए। तो ये चीज़ का पूरा पूरा ध्यान रखना है। अब दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है शावरिंग। शावरिंग कल से, कल सुबह से आप स्टार्ट कर दीजिए। दिन में तीन से चार बार प्लांट के ऊपर शावरिंग होनी ही चाहिए।
अब बहुत सारे लोग सोचेंगे कि सर शावरिंग करेंगे तो बाद में प्लांट की मिट्टी भी मॉइस्ट रहेगी, ऑब्वियसली मॉइस्ट रहेगी, लेकिन आपको पानी का तब भी ध्यान देना है। ऐसा नहीं है सिर्फ शावरिंग कर ली तो बाद में होगा क्या कि सिर्फ शावरिंग करने से प्लांट की अपर जो सॉइल है वो मॉइस्ट हो जाएगी, लेकिन नीचे वाली मिट्टी तो ड्राई ही रहेगी। तो आपको पानी तो सुबह देना होगा, पानी की क्वांटिटी आपको डिसाइड करनी होगी। तो जैसे कि फ्रेंड्स आपने सुबह पानी दिया तो चेक करिए कि शाम तक वो पानी के अंदर, मिट्टी के अंदर मॉइस्चर कितना है। अगर आप शावरिंग करने के बाद भी मिट्टी ड्राई हो रही है तो बाद में आपको पानी देना है। तो जैसे जैसे आपको लगता है मिट्टी ड्राई हो रही है तभी आप उसको पानी दीजिए, उससे पहले पानी मत दीजिए। और शावरिंग दिन में 3 से 4 बार कीजिए। एक सुबह के वक्त शावरिंग कीजिए, दोपहर के वक्त शावरिंग कीजिए और शाम के वक्त शावरिंग कीजिए। इससे जो प्लांट के जो स्टेम है, यानी कि जहाँ जहाँ से आपने ये Pruning की है, ये जो नोड एरियाज़ है वो नोड एरियाज़ थोड़े थोड़े सॉफ्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे। सॉफ्ट होने की वजह से वो जल्दी फुटाव मारेंगे, यानी कि शूट्स बहुत ही जल्दी निकलना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये एक चीज़ होगी। फर्टिलाइज़र कब से देना है, देखिए फर्टिलाइज़र पे मेरी पूरी एक अलग वीडियो आएगी। अभी आपने Pruning की है तो 3 से 4 दिन जाने दीजिए, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कौन सा फर्टिलाइज़र देना है। एट प्रेजेंट आप Pruning के वक्त इतनी ही चीज़ें करिए। अगर आपको किसी भी टाइप का कंफ्यूजन हुआ ये टॉपिक से रिलेटेड तो आप प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, टेलीग्राम ग्रुप में मैसेज कर सकते हो। टिल then के लिए थैंक यू फ्रेंड्स और हैप्पी गार्डनिंग।